हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आप गर्भवती हैं तो इस वीडियो को आपको पूरा ज़रूर देखना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ जो आपके लिए बहुत ही हानिकारक है। प्रेगनेंसी में आपको इन चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो कौन सी है वो चीज़ें जो प्रेगनेंसी के टाइम पर बहुत ही खतरनाक होती हैं, बेबी के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकती हैं, आपको इन चीज़ों का सेवन नहीं करना है। तो चलिए जानते हैं उन चीज़ों के बारे में जो आपको भूल कर भी प्रेगनेंसी में नहीं खानी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे कि आपको pregnancy tips से रिलेटेड और भी videos की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। प्रेगनेंसी का दौर बहुत ही नाजुक पल होता है। इस टाइम पे एक गर्भवती महिला को बहुत ही सोच समझ के हर चीज़ का सेवन करना पड़ता है। क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, कितना खाना है, एक एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है ताकि उनके शिशु को प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए पॉइंट पे आते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि किन किन चीज़ों का सेवन आपको भूल कर भी पूरी प्रेगनेंसी में नहीं करना चाहिए। तो पॉइंट नंबर वन, पहली तिमाही प्रेगनेंसी का जब फर्स्ट ट्राइमेस्टर स्टार्ट होता है, यानी कि पहली तिमाही शुरू होती है, तो पहली तिमाही में गर्भवती महिलाओं को गर्म तासीर वाली चीज़ों का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। गर्म तासीर वाली चीज़ों का सेवन करने से प्रेगनेंसी के पहली तिमाही में मिसकैरेज होने के ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। इसलिए गर्भवती महिलाओं को पहली तिमाही में यानी कि प्रेगनेंसी का फर्स्ट ट्राइमेस्टर जब स्टार्ट होता है तो आपको बहुत ही केयरफुल रहना है और खाने पीने का बहुत विशेष रूप से ध्यान रखना है। गर्म तासीर वाली चीज़ों का सेवन नहीं करना है, ठीक है। पॉइंट नंबर टू, आपको पूरी प्रेगनेंसी कच्चे अंडे या फिर कच्ची जो मछली होती है उसका सेवन नहीं करना है। अध पका हुआ मांस का भी सेवन आपको नहीं करना है। अगर आप अंडे खाना चाहती हैं तो अच्छे से पका लीजिए उसे, तभी आप सेवन करिए, ठीक है। लेकिन कच्चा आपको मांस मछली का सेवन बिल्कुल नहीं करना है। इससे आपकी बेबी को बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है और आपका जो डाइजेशन सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो सकता है। पेट संबंधी कई समस्याएं भी आपको हो सकती हैं। पॉइंट नंबर तीन, पूरी प्रेगनेंसी आपको ज़्यादा चाय, कॉफ़ी या फिर चॉकलेट का सेवन नहीं करना है। काफ़ी महिलाओं को क्या होता है कि प्रेगनेंसी के टाइम पर बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है चॉकलेट खाने की, लेकिन आपको परहेज करना है इन सभी चीज़ों से, यानी कि आपको चाय, कॉफ़ी, चॉकलेट से परहेज करनी है। देखिए, इनमें बहुत ज़्यादा कैफीन होता है। कैफीन की मात्रा इसमें बहुत ज़्यादा होती है जो बेबी के लिए, होने वाले बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होती है। इससे भी आपका गर्भपात हो सकता है। तो इन चीज़ों का सेवन भी आपको ज़्यादा नहीं करना चाहिए, ठीक है। पॉइंट नंबर फोर, आपको पूरी प्रेगनेंसी कच्चे पपीते का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए और ना ही आपको अनानास का सेवन करना है। इससे भी मिसकैरेज होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो पूरी प्रेगनेंसी आपको इन चीज़ों का सेवन नहीं करना है, आपको विशेष रूप से खान पान का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। आपकी छोटी सी गलती बेबी को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इकट्ठा खाना खाने से भी बचना है। इकट्ठा आप खाना खा लेंगी ना तो इससे आपको पेट संबंधी कई समस्याएं हो सकती हैं, आपको दस्त की प्रॉब्लम भी हो सकती है, गैस की प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है, पेट फूलने की भी दिक्कत हो सकती है। तो इकट्ठा आपको पूरी प्रेगनेंसी नहीं खाना है, हल्का हल्का खाइए, दिन में चार पाँच बार खा सकती है, लेकिन आपको हल्का हल्का खाना है ताकि आपको पेट संबंधी समस्याएं ना हो और बेबी को हलचल करने में भी परेशानी ना हो। तो इन बातों का याद रखना है दोस्तों। और जब भी आप खाना खाएं तो आपको वॉक ज़रूर करना है, यानी कि टहलना ज़रूर है। थोड़ा सा पैदल चलेंगी तो आपको खाना पचाने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, आपका पाचन तंत्र एकदम ठीक रहेगा और बेबी को परेशानी भी नहीं होगी। तो इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जुड़े रहिएगा और pregnancy tips से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो चैनल पर उपलब्ध हैं जो आपके लिए बहुत ही मददगार साबित हो सकती है। प्लीज़ हमारे चैनल पर जुड़े रहें और वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।